Hello students, welcome to PVRstudy. बच्चों आप सबको पता है कक्षा नौ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं, जिसमें एक्सरसाइज 13.1 चल रहा है। बेटा क्वेश्चन नंबर तीन तक पढ़ चुके हो, चौथा नंबर आज इसमें पढ़ेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चार पे ध्यान दीजिए, क्या कहता है। किसी स्क्रीन पे देखिए चार नंबर क्या यही तो है ना, किसी डिब्बे वाला, हम्म, किसी डिब्बे में भरा हुआ पेंट 3.935 मीटर के क्षेत्रफल पर पेंट करने के लिए पर्याप्त है। इस डिब्बे के पेंट से 22.5 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर इंटू 7.5 सेंटीमीटर बीमाओं वाली कितने ईंटों को पेंट की जा सकती है? समझ रहे हो ना बेटा? हम्म, यानी एक डिब्बा में पेंट भरा हुआ है। पेंट आप देखे हो ना, कक्षा नौ में पहुंच गए हो, लगभग हर कोई पेंट देखा होगा। जैसे बहुत से फर्नीचर वगैरह पेंट किए जाते हैं, ईंट में पेंट किया जाता है, दीवार में किया जाता है, तो पेंट आप जानते हो क्या होता है। वो एक डिब्बा में भरा हुआ है, कह रहा है कि उसमें जो पेंट है वो 9.375 मीटर के क्षेत्रफल पर पेंट किया जा सकता है, अट जाएगा मतलब कम नहीं पड़ेगा। तो आगे कह रहा है यदि कोई ईंट पर पेंट करना है, ईंट कैसे है देखो, जैसे स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, कम सही समझ में आ रहा होगा तो ये वाला देख लो, ये क्या ईंटा है, जिसे देसी भाषा में ईंटा बोलते हैं, ईंट, ब्रिक्स इंग्लिश में, ठीक है। इसको अगर पेंट करना है तो कह रहा फिर कितने ईंटों को पेंट किया जा सकता है, कितना खर्चा आएगा, ऐसे कुछ पूछा है ना। हम्म, कितनी ईंटों को पेंट किया जा सकता है, संख्या ज्ञात करनी है। देखो बेटा सही सही सिंपल सी बात है, अगर ईंट को पेंट करना है तो इसको चारों तरफ पेंट करेंगे उलट पलट के। ऐसा तो है नहीं कि ईंट में ऊपर ऊपर पेंट लगा देंगे, नीचे नहीं लगाएंगे, कुल लगाएंगे ना। तो क्या करेंगे हम, इन ईंटों का संपूर्ण पृष्ठ निकालेंगे, टोटल सरफेस एरिया निकालेंगे। क्या निकालेंगे? टोटल सरफेस एरिया निकालेंगे ईंटों का, यानी T S A, T S A निकाल लेंगे। फिर उसके बाद उसी हिसाब से आगे क्या क्या करते हैं, आइए शुरू करते हैं कुछ आगे, तो फिर समझ में आएगा। लिखिए total surface area of the bricks, या फिर हिंदी में लिखिए ईंट का संपूर्ण पृष्ठ बराबर, ईंट का संपूर्ण पृष्ठ बराबर हो गया। देखिए फार्मूला होता है ईंट का संपूर्ण पृष्ठ बराबर आपने लिखा, उसके बाद इसको लिखिए, ये किसी भी जो है सरफेस का अगर इस तरह से उसके बीमाएं दी गई हैं, साइड दी गई हैं, तो आप उनका टीएसए निकाल सकते हो इस फार्मूले से। देखो बाबू जो क्वेश्चन दिया है उसमें आपके ये वैल्यू दिए हैं, यल का मान कितना दिया है आप ध्यान दो तो 22.5 सेंटीमीटर दिया है। वहीं बी यानी वृत्त का भी मान दिया है जो कि 10 सेंटीमीटर है, और यल, यल नहीं एच दिया आपका, एच एच कितना दिया है? 7.5 सेंटीमीटर दिया है। ठीक है भैया, सारे मान इसमें रख दीजिए फटाफट। चलिए रखिए जल्दी से। आइए, टू ऐसे रहेगा, एल इंटू बी, एल का मान 22.5, बी का मान कितना है? कमेंट सबका देख रहा हूं बेटा, जो परेशान हो, मैं नाम नहीं बोलूंगा जब तक आप अच्छा काम नहीं करोगे, सबका देख रहा हूं। मान बताओ, चलो बी का मान बताओ। बहुत अच्छे, वेरी गुड शिवम, बहुत अच्छे, ठीक है। तो बी का मान टेन है, फिर बीच में प्लस है, फिर बी का मान रखना बेटा, फिर से टेन इंटू एच का मान seven point five, okay, plus H का मान, फिर से एच का सेवन पॉइंट फाइव इंटू एल का मान ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। इसमें किसी को कोई डाउट, एनी डाउट? नहीं, इनको हल कर लेंगे। आप सबको मल्टीपल करना आता है भैया, दस से गुणा करोगे बाबू ये दो सौ पच्चीस हो जाएगा आपका पूरा पूरा। क्यों हो जाएगा कि नहीं? क्वेश्चन हटा दो भाई रास्ते से, बिल्कुल भी अटके ना। तो आपका ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस प्लस ये हो जाएगा पचहत्तर, सेवेंटी फाइव, यानी इसका जब आप मल्टीपल करोगे सेवेंटी फाइव से ये थोड़ा लंबा हो जाएगा आपका one sixty eight point seven five, ये इतना हो जाएगा, ठीक है। यहाँ दशमलव लगा है, गुणा भाग करना आपको आना चाहिए। ये आठ है, ठीक है, आठ, ओके। चलो आगे लिख लिए फटाफट, चलो आगे हल करो। अब क्या करेंगे, इन सबको जोड़ोगे बेटा, बाबू इन सबको जोड़ोगे और दो से गुणा करोगे। जोड़ना आप जानते हो, ऊपर नीचे लिख के भी आप इनको जोड़ सकते हो, तो four sixty eight point seven five something आएगा। आप इन्हें जोड़ के इसका मल्टीपल कर लेना, सेंटीमीटर का स्क्वायर रहेगा, तो फाइनल में आप करोगे तो नौ सौ सैंतीस पॉइंट फाइव आएगा। कितना आएगा गुणा करके देखो, नौ सौ सैंतीस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपके ईंट का क्षेत्रफल आ गया। क्या आ गया? एरिया आ गया। चूंकि इसमें और भी कुछ दिया है, कह रहा है कि वन सेंटीमीटर स्क्वायर का मतलब जानते हो? वन सेंटीमीटर स्क्वायर का मतलब होता है हंड्रेड इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर, है ना। देखो ये क्षेत्रफल तो आ गया, इसमें से एक चीज आप समझना है, क्वेश्चन देखो एक बार, इसको हटाओ, क्वेश्चन देखो एक नजर। देखो बाबू जो क्वेश्चन कह रहा था वो कह रहा था कि जो ये पेंट है वो नौ दशमलव तीन सात पांच मीटर के क्षेत्रफल पर पेंट करने के लिए पर्याप्त है, लेकिन जो यहाँ पर एक ईंट का संपूर्ण पृष्ठ आ रहा है वो सेंटीमीटर में आ रहा है, मीटर में नहीं है, है ना। और ये सेंटीमीटर का स्क्वायर में है, वो सिर्फ मीटर में दिख रहा है। तो आपको पता है, ये नीचे चाहे तो लिख लो, थोड़ा सा लिख लो, चूंकि one centimetre square equal hundred into hundred centimetre, ये पता है ना आपको कि नहीं? देखो इसका मतलब अभी मैं समझा देता हूं।
देखिए बच्चों, ये थोड़ा कंफ्यूजन वाली बात है, थोड़ा इसमें मिस्टेक हो गया ना, सॉरी इसके लिए। देखो समझाता हूँ मैं आपको डिटेल में, इसको समझो। एक्चुअली क्या होता है, ये वन मीटर स्क्वायर इक्वल हो जाएगा हंड्रेड इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये कैसे होगा समझो इधर साइड में। देखो चूंकि आप सबको पता है कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, ये सबको मालूम है ना। तो बेटा अगर हम वन मीटर का स्क्वायर करें, यानी इसको स्क्वायर कर दें दोनों तरफ, ठीक है, वन मीटर का स्क्वायर, तो भाई वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही रहेगा, इसमें कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। तो आप इसे वन मीटर का स्क्वायर कर सकते हो। जब इसको हंड्रेड सेंटीमीटर को इसको भी स्क्वायर में करोगे तो ये आपका हंड्रेड इंटू हंड्रेड हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर, यानी कह सकते हो वन मीटर का square equal hundred into hundred centimetre का स्क्वायर, ठीक है। ये आप सबको पता है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि अभी हमें कन्वर्ट करना है इसको, इसको टोटल को मीटर में, ठीक है। इसको छाप लो जल्दी से, इसको जल्दी लिखो, आगे बढ़े। चलो हो गया इतना। अब देखो चूंकि ये इतना क्या आया है, सेंटीमीटर का स्क्वायर में आया है, और बाबू हमें जो निकालना है वो क्या है, मीटर में निकालना है, तभी हमें ईंटों की संख्या मिलेगी। तो लिखो, लिखो चूंकि one metre square equal hundred into hundred centimetre का स्क्वायर, इसलिए, इसलिए हमारे में जगह नहीं, इसलिए अलग लिख रहा हूं, नहीं तो इसके नीचे लिखना था, ठीक है। लिखो इसलिए nine three seven point five centimetre का स्क्वायर इक्वल क्या करोगे, उतने से गुणा कर दो। किसमें गुणा करोगे, किसमें करोगे भाई, भाग हो जाएगा सीधा सीधा इसमें सौ इंटू सौ से ना, जो आपका ये इधर है इसी से तो टोटल भाग हो जाता है ना भैया। हम्म, लिख लो नीचे, लिखो इतना equal nine three seven point five upon hundred into hundred, अब ये मीटर का स्क्वायर हो गया, ठीक है भैया। हल कर लो बाबू, इनको हल करना आप सभी जानते हो, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। Zero point zero nine three seven five आएगा ना, कर लो zero point zero nine three seven five, ये मीटर का स्क्वायर, ये क्या आया मीटर का स्क्वायर। ध्यान दो यहाँ पर ऊपर एक अंक पर दशमलव है, वैसे तो ये चार बार जीरो था, अगर भाग देते तो चार अंक पे दशमलव लगता, एक अंक पे दशमलव पहले से था, तो देखो क्या हो गया आपका पांच अंक पे दशमलव हो गया, है ना सही बात। हाँ, ये क्या है मीटर का स्क्वायर। अब क्या करोगे, number required number of bricks 9.375 कितना पेंट था जो भी, उतना पेंट को खपाने के लिए आवश्यक ईंटों की संख्या, ठीक है। लिख लो क्वेश्चन एक बार देख लो, फिर मैं लिखवा देता हूँ। क्वेश्चन देखो कह रहा था इतना जो है, हाँ 9.375 मीटर के क्षेत्रफल पर पेंट करने के लिए जो है वो पर्याप्त है, ठीक है।
लिखो लिखो लिखो। कुल पेंट को खत्म करने के लिए या फिर कुल पेंट की खपत के लिए आवश्यक ईंटों की संख्या बराबर क्या करोगे भैया? इनका भाग दे दोगे किसमें? जो टोटल पेंट था उससे एक ईंट के क्षेत्रफल में। तो ये टोटल पेंट था आपका nine three seven point five क्या था? टोटल कितना पेंट था? Nine point three seven five ना? ठीक है, लिख लो। Nine point three seven five. बेटा एक का जो आया वो कितना आया? Zero point zero nine three seven five metre का स्क्वायर। हाँ, लेकिन इसमें मीटर का स्क्वायर कहाँ से आएगा? इसमें तो ईंट आ रही है ना। अब इनको भाग दे के देखो, यहाँ पे देखो बाबू पाँच अंक पे दशमलव है, यहाँ पे तीन अंक पर दशमलव है, तो क्या होगा भाई? गिनती तो सब वही है, सिर्फ़ दशमलव का डिफरेंस है, यही है ना। ऊपर क्या करोगे आप? दो ज़ीरो बढ़ा के एक्स्ट्रा मल्टीपल कर दो, इसको आप हल करना जानते हो, नाइन्थ में पहुँच गए हो। बताऊँ क्या डिटेल में? हाँ, बराबर सौ ईंट आएगी। जिनको ना समझ में आया बताओ, मैं डिटेल बता देता हूँ, रुक जाओ, बता देता हूँ, टेंशन मत लो। कितना आया सौ ईंट ना? अभी मैं इसका बता देता हूँ डिटेल में, सुन लो। इसको लिखना चाहो लिख लो, मैं ऊपर मिटाऊँगा, जल्दी करो, वीडियो करो करके लिखो। देखो भाई सीधा सा फंडा है, ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना आपको। आ, नीचे देखो बाबू आपका पाँच अंक पर दशमलव, ऊपर तीन अंक पर दशमलव है ना, तो आपको पता है अगर पाँच में से तीन घटाओगे तो क्या आएगा? दो आएगा ना, दो आएगा ना। तो आप एक काम करो, दशमलव का हिसाब कर दो, दशमलव कर दो खत्म, नौ तीन सात पाँच जो है नीचे भी लिख दो ऊपर भी लिख दो, लेकिन ऐसे तो हिसाब बराबर होगा नहीं, क्योंकि नीचे दशमलव ज्यादा था अंकों में, हाँ ऊपर कम है, तो क्या करेंगे, जिधर कम है, जितना अंक कम है उतने सौ से ऊपर कर दो गुणा, मतलब उतनी बार ज़ीरो लगा के, ठीक है। तो बाबू ऊपर दो अंक कम है क्योंकि नीचे पाँच अंक पर दशमलव है, ऊपर तीन ही अंक पर है, दो अंक पे कम था ना, तो दो ज़ीरो लगा के वन के बाद में मल्टीपल कर दोगे यानी सौ से। अगर एक अंक कम होता दस से करते, तीन अंक होता तो एक हजार से, तो इसलिए क्या करोगे, सौ से गुणा कर दो, ये कट जाएगा, बराबर सौ ईंट आएगा। ये मैं डिटेल में समझाया जो वहां आंसर आया था, बाकी वही आएगा, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं, बेटा परेशान ना रहो। बच्चों मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, जो लास्ट तक जुड़े हैं मैं उनका नाम ले लेता हूँ। जैसे कि गीता कुशवाहा का कमेंट आ रहा है, किंग एक्स गेमर का कमेंट आ रहा है, पूजा का कमेंट आ रहा है, सुजीत विक्टर, राजन सिंह और राजन अमौर, निखिल गेमर और पतंजलि, तुहीद अहमद और तौहीद गाजी, इनका भी कमेंट आ रहा है। तो अगर आप लास्ट तक रुकते हैं, रोज हमारे साथ जुड़ते हैं, तो हम आपका नाम जरूर बोलते हैं, कमेंट सबका देखते रहते हैं। कुछ भी नहीं समझ में आया कमेंट करके बताओ, बताया जाएगा। मिलेंगे फिर अगली क्लास में। आप लोग ज़्यादा बड़ी क्लास देखते नहीं हो इसलिए छोटी छोटी चल रही है। कमेंट करके बताना कि आप कितने घंटे की क्लास देखना चाहते हो, कमेंट करना, ठीक है। Thank you.